आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, हमें क्वेश्चन में पूछा जो चेंज इन enthalpy और जो चेंज है internal energy का वो इक्वल कब होगा रूम टेम्परेचर पे। तो देखो हमें फोर ऑप्शंस गिवन है। तो जो हमारा रिलेशन है enthalpy और internal energy का वो क्या होता है, हमारा delta H that is change in enthalpy equal होता है किसके, डेल्टा ई प्लस, इसको लिख लेते हैं चेंज इन enthalpy, और डेल्टा ई क्या होता है मेरा यहाँ पे change in the internal energy, और यहाँ पे हमारा होता है प्लस डेल्टा एन जी, ये होते हैं हमारे गैसियस मोल्स किसके, प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट, और ये सबसे ज़रूरी है कि वो मोल्स गैसियस मोल्स ही होने चाहिए जो हमारे प्रोडक्ट के हैं माइनस रिएक्टेंट, आर हमारा गैस कांस्टेंट और टी टेम्परेचर। तो वो इक्वल कब होंगे, वो इक्वल तब होंगे जब हमारी ये वाली टर्म जीरो होगी और ये दोनों तो हमारे कांस्टेंट एंड टेम्परेचर और गैस कांस्टेंट। मतलब अगर मेरी डेल्टा एन जी की वैल्यू जीरो है तो उस केस में मेरी ये जो गिवन सिचुएशन है वो सेटिस्फाई होगी। तो ठीक है, वन बाय वन हम देखते हैं। फर्स्ट है कंबशन ऑफ ग्लूकोज। तो यहाँ पे ग्लूकोज का कंबशन हमें शो करना है, मतलब हमें इसको हीट करना है, बर्न करना है in the presence of oxygen, जो हमें देते हैं सी ओ टू एंड वाटर। तो देखो ग्लूकोज के केस में क्या होगा, मेरा C six H twelve O six और ये मेरा ग्लूकोज सॉलिड प्लस ऑक्सीजन से बर्न होगा, गैस ये क्या प्रोड्यूस करेगा, C O two plus water. Reaction को बैलेंस कर लेते हैं, कितने हो गए यहाँ पे हमारे ऑक्सीजन, कार्बन सिक्स हो गए, ऑक्सीजन ट्वेल्व, और यहाँ पे कितने हैं, यहाँ पे सिक्स प्लस टू, तो मैं यहाँ पे सिक्स से मल्टीप्लाई करा देती हूँ। ठीक है, कितने हो गए हमारे हाइड्रोजन ट्वेल्व, यहाँ पे हाइड्रोजन बैलेंस हमारा क्या बचा, अब हमारी रिएक्शन कंप्लीटली बैलेंस्ड है। ठीक है ना, तो ये गैसियस कार्बन डाइऑक्साइड मेरी गैस है और वाटर क्या होगा लिक्विड। तो देखो अब इस क्वेश्चन के लिए, इस इक्वेशन के लिए डेल्टा एन जी की वैल्यू फाइंड आउट करो। प्रोडक्ट में कितने गैसियस मोल्स हैं, ये तो लिक्विड है, ये गैसियस है तो ये सिक्स है, माइनस रिएक्टेंट में कितने हमारे गैसियस मोल्स है, सॉरी ये बैलेंस नहीं है, यहाँ पे अभी आएगा मेरा सिक्स, तभी तो हमारे कितने होंगे ट्वेल्व प्लस सिक्स एटीन, और यहाँ पे कितने ट्वेल्व प्लस सिक्स एटीन। ठीक है, तो अब ये रिएक्शन बैलेंस है, तो अब मैं क्या करूंगी, six minus gaseous moles reactant side देखो कितने हैं सिक्स, तो सिक्स माइनस सिक्स जीरो, और मैंने क्या कहा था डेल्टा एन जी की वैल्यू अगर ये जीरो होगी तो मेरा delta H equal to delta E होगा, तो फर्स्ट केस में मेरा डेल्टा एच इक्वल हो गया डेल्टा ई के। ठीक है, यही हमसे पूछा था। बची हुई रिएक्शंस देखते हैं। अब बी पार्ट में कंबशन ऑफ इथाइलिन, मुझे इथाइलिन का कंबशन कराना है। तो देखो इथाइलिन के कंबशन में क्या होगा, इथाइलिन क्या मेरा C two H four, C two H four जिसको हम कैसे लिखते हैं, हाँ सॉरी C H two, ठीक है ना, प्लस हम ये क्या हुआ, gas, ethylene is a gas, plus oxygen की प्रेजेंस में बर्न होंगे तो ये क्या प्रोड्यूस करेंगे, सी ओ टू प्लस वाटर, और ये मेरे टू हो जाएगा, यहाँ पे भी हमारा टू हो जाएगा, और यहाँ पे मेरा कितने हो गए ऑक्सीजन, और फोर प्लस टू सिक्स, तो ये हम थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे, ये गैसियस और ये मेरा लिक्विड, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे हमारी डेल्टा एन जी की वैल्यू, तो देखिए डेल्टा एन जी की वैल्यू इस केस में मेरी कितनी है, अब प्रोडक्ट साइड गैसियस मोल्स कितने हैं, टू माइनस रिएक्टेंट साइड कितने हैं ये हमारे थ्री प्लस वन फोर, तो डेल्टा एन जी की वैल्यू क्या है मेरी माइनस टू, तो इस केस में हमारा यहाँ पे वैल्यू माइनस टू आ गया, तो delta H is not equal to delta E, ठीक है। अब देखते हैं combustion of methane part C. Part C में हमें मीथेन का कंबशन कराना है, मतलब सी एच फोर हमारा गैस ऑक्सीजन के साथ क्या करेगा, रिएक्ट करके क्या प्रोड्यूस करेगा, सी ओ टू प्लस वाटर, ये मेरा लिक्विड और ये मेरा गैसियस, और रिएक्शन को बैलेंस कर लो, एच टू है तो ये टू हो जाएगा, और यहाँ पे ऑक्सीजन कितने हो गए टू प्लस टू फोर, तो मैं इसकी टू से मल्टीप्लाई करा दूंगी। अब डेल्टा एन जी की वैल्यू निकालो, गैसियस मोल्स कितने प्रोडक्ट साइड मेरा वन, ठीक है, minus reactant side two plus one this is three, तो ये किसके इक्वल आया माइनस टू के, तो यहाँ पे भी मेरा डेल्टा एन जी की वैल्यू आ गई, तो मतलब यहाँ भी मेरा डेल्टा एच इक्वल नहीं है डेल्टा ई के। अब हम लास्ट पार्ट देखते हैं, that is combustion of ethyl alcohol. Ethyl alcohol क्या होगा मेरा C two H five O H, C two H five O H, ये मेरा लिक्विड, इसको बर्न किया मैंने in the presence of oxygen gas, तो ये प्रोड्यूस करेगा C O two plus water, oxygen two है तो यहाँ पे मैंने टू लगाया, ठीक है, तो कार्बन बैलेंस हो गए। अब हम देखते हैं हाइड्रोजन, तो फाइव प्लस वन सिक्स और यहाँ पे तो टू है तो थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया, ये हो गया लिक्विड, ये हो गया मेरा गैसियस, और ऑक्सीजन कितनी हो गई फोर प्लस थ्री सेवन, और यहाँ वन है तो क्या बची सिक्स, तो मैं इसकी थ्री से मल्टीप्लाई करा दूंगी, ठीक है। तो देखो अब मैं यहाँ पे डेल्टा एन जी की वैल्यू निकालती हूँ, तो गैसियस मोल कितने प्रोडक्ट साइड टू, ये तो लिक्विड है, और यहाँ पे भी कितने हो गए थ्री, तो ये हो गया मेरा माइनस वन। तो देखो इस केस में भी मेरा delta H not equal to delta E है, तो जिस केस में delta H equal to delta E है वो कौन सा है मेरा पार्ट वन, तो इस क्वेश्चन का हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जिसमें हमारी internal energy और enthalpy, change in internal energy और चेंज इन enthalpy दोनों एक दूसरे के इक्वल है, ठीक है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।